आज हम बात करेंगे एक ऐसे क्रिकेटर के बारे में जिन्होंने अपनी डोमेस्टिक और इंटरनेशनल क्रिकेट जर्नी में काफ़ी नाम कमाया। हम बात कर रहे हैं manish pandey की, जो अपने एक्सप्लोजिव बैटिंग स्टाइल के लिए जाने जाते थे। तो चलिए शुरू करते हैं manish pandey की जीवन और उनकी क्रिकेट जर्नी के बारे में बात करना। manish pandey का जन्म 10 सितंबर 1989 को नैनीताल, उत्तराखंड में हुआ। उनका पूरा नाम मनीष कृष्णानंद पांडे है। जब मनीष छोटे थे तभी उनका परिवार बेंगलोर शिफ्ट हो गया था और वहीं से उनकी क्रिकेटिंग जर्नी की शुरुआत हुई। उन्होंने अपनी स्कूलिंग केंद्रीय विद्यालय बेंगलोर से की और यहाँ पर उन्होंने अपनी क्रिकेटिंग टैलेंट को डेवलप करना शुरू कर दिया। manish pandey की पहचान तब बनी जब उन्होंने अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2008 में शानदार परफॉर्मेंस किया। इस वर्ल्ड कप में उन्होंने विराट कोहली की कैप्टेंसी में अच्छी खासी बल्लेबाजी करके दिखाई और टाइटल भी जीता। manish pandey ने वहां अपने स्किलफुल बैटिंग से सबको प्रभावित किया और सेलेक्टर्स की नज़र में आए। यहां से उनका सफर डोमेस्टिक क्रिकेट में आगे बढ़ा। उन्होंने कर्नाटका के लिए डोमेस्टिक क्रिकेट में अपना डेब्यू किया, जहां उन्होंने अपने सॉलिड टेक्निक और फ्लुएंट स्ट्रोक प्ले से टीम में अपनी अलग ही पहचान बनाई। मनीष का डोमेस्टिक क्रिकेट हमेशा से ही इंप्रेसिव रहा है। फर्स्ट क्लास और लिस्ट ए मैचेस में उन्होंने कंसिस्टेंटली अच्छी बैटिंग की, जो उनकी टीम को मैच जिताने में मदद करती थी। 2009 का आईपीएल manish pandey के करियर का टर्निंग पॉइंट था। आरसीबी की तरफ से खेलते हुए उन्होंने हिस्ट्री रची जब उन्होंने आईपीएल का पहला सेंचुरी लगाया, जो एक इंडियन प्लेयर के लिए एक बड़ा अचीवमेंट था। ये इनिंग्स था 114 रन नॉट आउट, जो उन्होंने डेक्कन चार्जर्स के अगेंस्ट सिर्फ तिहत्तर बॉलों में बनाया था। उनके इस परफॉर्मेंस ने उनकी किस्मत बदल दी और उन्हें एक नेक्स्ट बिग थिंग के रूप में देखा जाने लगा। अगले कुछ सालों में manish pandey ने डिफरेंट आईपीएल टीम्स के लिए खेला, जिसमें कोलकाता नाइट राइडर्स सबसे इंपॉर्टेंट थी। 2014 आईपीएल फाइनल में उन्होंने 94 रन की मैच विनिंग इनिंग्स खेली थी, जो केकेआर को दूसरा आईपीएल टाइटल दिलाने में मददगार रही। ये इनिंग्स उनके करियर की सबसे आइकॉनिक परफॉर्मेंस में से एक थी। manish pandey का इंडियन टीम में सिलेक्शन 2015 में हुआ, जब उन्होंने जिम्बाब्वे के अगेंस्ट टी ट्वेंटी सीरीज में डेब्यू करने का मौका मिला। लेकिन उनका सबसे बड़ा इंटरनेशनल मूवमेंट 2016 में आया, जब उन्होंने सिडनी में ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट ओडीआई में 104 रन की मैच विनिंग सेंचुरी बनाई। यह manish pandey की पहली ओडीआई सेंचुरी थी और इस इनिंग से उन्होंने सबको अपने टैलेंट का एहसास कराया। उन्हें लगातार ओडीआई और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में मौके मिलने लगे, लेकिन कंसिस्टेंसी की थोड़ी कमी लगने लगी। इसके बावजूद manish pandey मिडिल ऑर्डर में एक रिलायबल ऑप्शन माने जाने लगे। इंटरनेशनल क्रिकेट में जब manish pandey को मौका मिलता था, वो अपना पूरा जोर लगा देते थे, लेकिन कंसिस्टेंसी से उनकी सबसे बड़ी दुश्मनी रही। उन्होंने कुछ अच्छी इनिंग्स खेली, लेकिन लगातार अच्छे परफॉर्मेंस ना कर पाने की वजह से उनके करियर में एक चिंताजनक रह गया। टीम इंडिया के मिडिल ऑर्डर में कंपटीशन हमेशा से ही ज़्यादा रहा है और मनीष के लिए अपनी जगह बनाए रखना थोड़ी सी मुश्किल होने लगी। manish pandey का डाउनफॉल शुरू जब हुआ जब नए प्लेयर्स जैसे कि श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत और केएल राहुल जैसे बैट्समैन उनके ऊपर प्रेफरेंस पाने लगे। 2020 के बाद उनकी टीम में जगह लगातार फिक्स नहीं हो पाई और उन्हें बेंच वॉर्म करना पड़ा या फिर टीम से बाहर भी रहना पड़ा। इंटरनेशनल क्रिकेट में जब कंपटीशन इंटेंस हो तब लगातार अच्छा परफॉर्मेंस करना जरूरी होता है, जो अनफॉर्चुनेटली मनीष नहीं कर पा रहे थे। manish pandey के डाउनफॉल का एक बड़ा कारण उनकी इनकंसिस्टेंट फॉर्म थी। कभी-कभी वो अपने डोमेस्टिक लेवल का फॉर्म इंटरनेशनल क्रिकेट में नहीं ला पाए थे।
इसके साथ ही इंजरीज ने भी उनके करियर को हर्ट किया। जब भी वो थोड़ा मोमेंटम बनाते, इंजरी के कारण उन्हें टीम से बाहर होना पड़ता और दूसरे प्लेयर्स जैसे श्रेयस अय्यर, के राहुल और हार्दिक पांड्या उनकी जगह लेने लग जाते। इंजरीज के बाद वापस आना किसी भी प्लेयर के लिए चैलेंजिंग होता है और manish pandey को भी इसी वजह से अपनी जगह पक्की करने में दिक्कत होती थी। इसके अलावा लिमिटेड ओवर्स क्रिकेट में एम एस धोनी और विराट कोहली के होने के कारण डिसीजन मेकिंग और टीम कॉम्बिनेशन में पांडे को कभी-कभी सही पोजीशन नहीं मिल पाती थी। उन्हें कभी नंबर चार पे खिलाया जाता तो कभी लोअर मिडल में उनको भेजा जाता, जिससे वो अपना बेस्ट नहीं दिखा पाते थे। manish pandey को आईपीएल और टी ट्वेंटी क्रिकेट में उनके कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस के लिए जाना जाता है, लेकिन उनका ये टैग उनके ओडीआई इंटरनेशनल करियर को हर्ट कर गया। वो ज़्यादातर लिमिटेड ओवर्स क्रिकेट के स्पेशलिस्ट बनकर रह गए, जिससे उन्हें टेस्ट क्रिकेट या ओडीआई टीम में अपनी जगह बनाने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हुई। आईपीएल में उनके अच्छे परफॉर्मेंस के बावजूद भी जब इंटरनेशनल लेवल पर वो आईपीएल जैसा इंपैक्ट नहीं दिखा पाए तो उनका सिलेक्शन भी एक सवाल बनकर रह गया। manish pandey के डाउनफॉल का एक और कारण नई टैलेंट के उभरना का था। इंडियन क्रिकेट टीम में नई जनरेशन के प्लेयर्स जैसे श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत, सूर्यकुमार यादव जैसे प्लेयर्स आने लगे, जिन्होंने मिडिल ऑर्डर में अपनी जगह पक्की कर ली। इन प्लेयर्स के एग्रेसिव और फियरलेस अप्रोच के सामने पांडे का ट्रेडिशनल स्टाइल थोड़ा आउटडेटेड लगने लगा। इसके अलावा हार्दिक पांड्या जैसे ऑलराउंडर का टॉप ऑर्डर में कंसिस्टेंसी के साथ खेल रहे प्लेयर्स के कारण manish pandey के लिए टीम में जगह बनाना थोड़ा मुश्किल हो गया था। इंटरनेशनल टीम से ड्रॉप होने के बाद पांडे ने डोमेस्टिक क्रिकेट में वापस जाकर अपने परफॉर्मेंस को सुधारने की कोशिश की। उन्होंने कर्नाटका के लिए बहुत अच्छे रन्स बनाए, लेकिन ये उन्हें इंटरनेशनल लेवल पर वापस नहीं ला सके। आईपीएल में भी उनका फॉर्म धीरे-धीरे डिक्लाइन होने लगा और 2023 के बाद उनका आईपीएल में भी उतना सिग्निफिकेंट इंपैक्ट नहीं रहा जितना पहले था। इससे उनकी मार्केट वैल्यू और रेपुटेशन पर भी असर पड़ा। manish pandey के डाउनफॉल का सफर उनके इनकंसिस्टेंट परफॉर्मेंस, इंजरीज और टीम सिलेक्शन डायनेमिक्स का कॉम्बिनेशन है। आज उनका नाम इंडियन क्रिकेट में उतना प्रोमिनेंट नहीं है जितना एक समय पर था, लेकिन उन्होंने जो भी कंट्रीब्यूशन किया है वो कभी भुलाया नहीं जा सकता। शायद उनका डाउनफॉल एक रिमाइंडर है कि क्रिकेट में सक्सेस के लिए टैलेंट के साथ-साथ कंसिस्टेंसी और थोड़ा लक भी जरूरी होता है।